दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको फेसबुक की privacy checkup setting के बारे में बताऊंगा। privacy checkup फीचर का यूज़ कैसे करते हैं, Facebook में privacy checkup run kaise करते हैं, इस वीडियो में आपको इसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप फेसबुक की privacy checkup setting के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ध्यान से देखना। पसंद आए तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना। तो दोस्तों, फेसबुक में privacy checkup run करने के लिए सबसे पहले आपको फेसबुक की सेटिंग्स पेज को ओपन करना है। इसके बाद टूल्स एंड रिसोर्सेज सेक्शन में आपको privacy checkup फीचर मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने अपने फेसबुक अकाउंट में privacy checkup run करने के अलग-अलग फीचर्स आ जाएंगे। तो गाइस, privacy checkup run करने के लिए इन सभी फीचर्स का आपको यूज़ करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको who can see what you share option पर क्लिक करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, इसमें आपको इन तीन सेटिंग्स को चेक करना है, profile information, post and stories और ब्लॉकिंग फीचर्स को रिव्यू करना है। इसके लिए बॉटम साइड में आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपकी प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ पर आप अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ और वर्क या फिर एजुकेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं। इन्हें आप अपने प्रोफाइल में पब्लिक से प्राइवेट बना सकते हैं या फिर प्राइवेट से पब्लिक बना सकते हैं, यानी कि अपनी प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन की प्राइवेसी को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर फ़ोन नंबर सेक्शन में आप अपने फेसबुक अकाउंट का फ़ोन नंबर देख सकते हैं। उसके सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन नंबर पर प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर by default public option selected रहता है, जिससे कि आपके फेसबुक के फ़ोन नंबर को पब्लिकली कोई भी देख सकता है। आपके फेसबुक प्रोफाइल को ओपन करके कोई भी आपके फ़ोन नंबर को देख सकता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन नंबर को आपके फ्रेंड्स के अलावा कोई अदर पर्सन ना देख पाए तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद सिर्फ आपके फेसबुक फ्रेंड्स को ही आपका फ़ोन नंबर शो होगा, उनके अलावा कोई भी अदर पर्सन आपका प्रोफाइल ओपन करके आपके फ़ोन नंबर को नहीं देख पाएगा। अब अगर दोस्तों फेसबुक पर आप अपने फ़ोन नंबर को सभी से हाइड कर देना चाहते हैं, अपने फेसबुक प्रोफाइल में किसी को भी अपना फ़ोन नंबर शो नहीं करना चाहते हैं, तो यहाँ पर ओनली मी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपका फ़ोन नंबर सभी से हाइड हो जाएगा। अगर कोई आपका प्रोफाइल ओपन करेगा तो वहाँ पर उसे आपका फ़ोन नंबर शो नहीं होगा। इसके बाद ईमेल एड्रेस सेक्शन में आपको अपनी ईमेल आईडी दिखाई देगी। जितनी भी ईमेल आईडीज़ आपने फेसबुक में ऐड की होगी उन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपनी ईमेल आईडी पर भी प्राइवेसी ऐड कर सकते हैं। ठीक फ़ोन नंबर की तरह ही अपनी ईमेल आईडी की प्राइवेसी को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ सेक्शन में आप अपनी डेट ऑफ बर्थ देख सकते हैं। यहाँ पर आपको अपनी बर्थ डेट और मंथ अलग दिखाई देगी और बर्थ ईयर अलग दिखाई देगा, जिससे कि सिर्फ आप अपनी बर्थ डेट और मंथ पब्लिक रख सकते हैं और अपने बर्थ ईयर को पब्लिकली हाइड कर सकते हैं, या फिर इसका उल्टा भी कर सकते हैं, बर्थ ईयर को पब्लिक रख सकते हैं और बर्थ डेट और मंथ को हाइड कर सकते हैं। इसके अलावा दोनों को ही पब्लिक रख सकते हैं या फिर दोनों को ही हाइड कर सकते हैं।
ठीक इसी प्रकार से आप अपने home town, relationship, current city पर भी प्राइवेसी लगा सकते हैं। अब अगर आप यहाँ पर वर्क के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। यहाँ पर by default public option selected रहता है, जिससे कि आपको जो वर्क स्टेटस है वो पब्लिकली सभी को शो होता है। यहाँ पर आप फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट करके सिर्फ अपने फेसबुक फ्रेंड्स को ही अपना वर्क स्टेटस दिखा सकते हैं। फ्रेंड्स एक्सेप्ट ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फ्रेंड्स में से भी कुछ फ्रेंड्स से अपना वर्क हाइड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ से आपको उन सभी फ्रेंड्स को सिलेक्ट कर लेना है जिन्हें आप अपना वर्क स्टेटस दिखाना नहीं चाहते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप स्पेसिफिक फ्रेंड्स ऑप्शन पर क्लिक करके सिर्फ कुछ सिलेक्टेड फ्रेंड्स को ही अपना वर्क स्टेटस दिखा सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको उन सभी फ्रेंड्स को सिलेक्ट कर लेना है जिन्हें आप अपना वर्क स्टेटस दिखाना चाहते हैं। इनके अलावा बाकी अदर फ्रेंड्स को आपका वर्क स्टेटस दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा आप अपने वर्क स्टेटस को सभी से हाइड कर सकते हैं। यहाँ पर ओनली मी ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप अपने वर्क स्टेटस को सभी के लिए हाइड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको एजुकेशन का सेक्शन मिलेगा। इसमें आप अपनी यूनिवर्सिटी और स्कूल पर सेम वर्क स्टेटस की तरह प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको फ्रेंड्स एंड फॉलोइंग का सेक्शन मिलेगा। इसमें who can see your friend list on your profile option के सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपनी फेसबुक फ्रेंड लिस्ट पर प्राइवेसी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड लिस्ट को पब्लिक रख सकते हैं, सिर्फ अपने फ्रेंड्स को ही शो कर सकते हैं। अपने फ्रेंड्स में से भी कुछ फ्रेंड्स से अपनी फ्रेंड लिस्ट को हाइड कर सकते हैं, सिर्फ अपने कुछ स्पेसिफिक फ्रेंड्स को ही अपनी फ्रेंड लिस्ट दिखा सकते हैं, या फिर ओनली मी ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपनी फेसबुक फ्रेंड लिस्ट सभी से हाइड कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा who can see people pages and list you follow. इसके सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपनी फॉलोइंग पर प्राइवेसी ऐड कर सकते हैं। जितने भी लोगों को आपने फेसबुक पर फॉलो किया होगा, जितने भी पेजेस या फिर लिस्ट को फॉलो किया होगा, उन पर भी आप अपनी फ्रेंड लिस्ट की तरह ही प्राइवेसी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको इन सभी फीचर्स को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर लेना है अगर आपने अभी तक नहीं किया है। अगर आप ऑलरेडी पहले ये सब सेटिंग कर चुके हैं तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में ये तीन ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें डिफ़ॉल्ट ऑडियंस सेटिंग के सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप फेसबुक पर अपने डिफ़ॉल्ट ऑडियंस सेट कर सकते हैं। यहाँ पर by default public option selected रहता है, जिससे कि फेसबुक पर आप जो कुछ भी शेयर करते हैं, जो भी पोस्ट करते हैं, उसे पब्लिकली कोई भी देख सकता है। अगर आप आगे से अपनी फेसबुक पोस्ट सिर्फ अपने फेसबुक फ्रेंड्स को ही दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स एक्सेप्ट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने उन फ्रेंड्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जिन्हें आप आगे से अपनी फेसबुक पोस्ट शो नहीं करना चाहते हैं। अब अगर आप अपने कुछ सिलेक्टेड फ्रेंड्स को ही अपनी फ्यूचर फेसबुक पोस्ट दिखाना चाहते हैं और बाकी सभी से छुपाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको स्पेसिफिक फ्रेंड्स ऑप्शन पर क्लिक करके उन सभी फ्रेंड्स को सिलेक्ट कर लेना है जिनके अलावा आप किसी को भी अपनी फेसबुक पोस्ट दिखाना नहीं चाहते हैं। यहाँ से आप जितने भी फ्रेंड्स को सिलेक्ट करेंगे आगे से सिर्फ वही फ्रेंड्स आपकी फेसबुक पोस्ट देख पाएंगे। अब अगर दोस्तों आप अपनी फेसबुक फ्यूचर पोस्ट किसी को भी शो नहीं करना चाहते हैं, आगे से जो भी पोस्ट आप फेसबुक पर करेंगे उसे सभी से हाइड कर देना चाहते हैं तो यहाँ पर ओनली मी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जब भी आप फेसबुक पर कोई पोस्ट शेयर करेंगे उसे आपके अलावा कोई अदर पर्सन नहीं देख पाएगा।
इसके बाद यहाँ पर आपको स्टोरीज़ का ऑप्शन मिलेगा। इसके सामने ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपनी फेसबुक स्टोरीज़ पर प्राइवेसी सेट कर सकते हैं। यहाँ से डिफ़ॉल्ट ऑडियंस सेटिंग की तरह अपनी डिफ़ॉल्ट स्टोरी ऑडियंस सेट कर सकते हैं। अपनी स्टोरी को पब्लिक रख सकते हैं, सिर्फ अपने फेसबुक फ्रेंड्स को ही आगे से अपनी स्टोरी शो कर सकते हैं। कुछ फ्रेंड्स से अपनी स्टोरी हाइड कर सकते हैं या फिर कस्टम ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने उन फ्रेंड्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जिनके अलावा आप अपनी स्टोरी किसी को भी शो नहीं करना चाहते हैं। कस्टम ऑप्शन पर क्लिक करके आप जितने भी फ्रेंड्स को सिलेक्ट करेंगे सिर्फ वही फ्रेंड्स आपकी आगे शेयर होने वाली स्टोरी को देख पाएंगे। इसके अलावा आप अपनी फेसबुक स्टोरी पर पूरी तरह से प्राइवेसी नहीं लगा सकते हैं। यहाँ पर ओनली मी का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर अदर सेटिंग सेक्शन में स्टोरीज you have muted option पर क्लिक करके आप उन सभी फेसबुक अकाउंट्स को देख सकते हैं जिनकी स्टोरी को आपने म्यूट किया होगा। यहाँ से आप किसी भी अकाउंट के सामने अनम्यूट ऑप्शन पर क्लिक करके उस अकाउंट को अनम्यूट कर सकते हैं, फिर से उसकी स्टोरी अपनी स्टोरी फीड में देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको कैमरा रोल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप फेसबुक के लिए कैमरा रोल सेटिंग्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर ये तीनों ही ऑप्शंस बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहते हैं, जिससे कि फेसबुक आपके कैमरा रोल से मेटा डेटा कलेक्ट करता है और उसके बेस पर आपको रेडीमेड कंटेंट सजेस्ट करता है जिसे आप अपनी स्टोरी में शेयर कर सकते हैं। इस सजेशन में आपके कैमरा रोल की फेवरेट्स फ़ोटो हो सकती हैं या फिर किसी भी पर्टिकुलर टाइम पर क्लिक की गई आपकी फ़ोटोज़ हो सकती हैं जिन्हें कलेक्ट करके फेसबुक आपको स्टोरी में शेयर करने की सजेशन दे सकता है। इसके अलावा फेसबुक पर आप जो फ़ोटो वीडियो शेयर कर चुके हैं उनको कलेक्ट करके भी स्टोरी में शेयर करने की सजेशन आपको फेसबुक दे सकता है। इसके अलावा आपके कैमरा रोल की additional photo videos Facebook image quality या फिर लोकेशन की बेस पर कलेक्ट करता है, जिनमें ब्लरी इमेजेस को वो फिल्टर आउट करता है और ऐसी फ़ोटो वीडियो जिनमें लोगों की प्रेजेंस हो उन्हें अलग से ऑर्गेनाइज करता है। ऐसी फ़ोटो वीडियोस जिनमें एनिमल्स हो या फिर फूड से रिलेटेड अलग अलग चीज़ें हैं उन्हें फेसबुक ऑर्गेनाइज करता है और आपकी ही फ़ोटो वीडियोस के बेस पर आपको रेडीमेड कंटेंट प्रोवाइड करता है जिसे आप अपनी स्टोरी में शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी फीचर्स को इनेबल करके आप फेसबुक के कैमरा रोल के लिए पावर फीचर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं और फेसबुक को कैमरा रोल का एक्सेस नहीं देना चाहते हैं तो इन तीनों ही ऑप्शंस को डिसेबल कर दीजिए। अब अगर दोस्तों आपने अपने फेसबुक अकाउंट से इंस्टाग्राम अकाउंट को भी कनेक्ट किया होगा तो इस तरह से यहाँ पर आपको ऑलवेज शेयर टू इंस्टाग्राम का ऑप्शन दिखाई देगा जो बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल होगा और इसके जस्ट नीचे शेयर टू सेक्शन में आपको अपना इंस्टाग्राम प्रोफाइल नेम दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप अपने अनदर इंस्टाग्राम अकाउंट को फेसबुक से कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपने एक से ज़्यादा अकाउंट्स इंस्टाग्राम पर बनाए हुए हैं तो। सो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर always share to Instagram option enable है तो जो भी स्टोरी आप अपने फेसबुक अकाउंट में अपलोड करेंगे वो ऑटोमेटिकली आपके इंस्टाग्राम अकाउंट में भी शेयर हो जाएगी। इंस्टाग्राम स्टोरी फीड में फेसबुक स्टोरी ऑटोमेटिकली चली जाएगी। अगर आप अपनी फेसबुक स्टोरी को इंस्टाग्राम अकाउंट में ऑटो शेयर होने से रोकना चाहते हैं तो यहाँ पर always share to Instagram option को डिसेबल कर दीजिए।
इसके बाद यहाँ पर लिमिट पास्ट पोस्ट का ऑप्शन आपको मिलेगा। इसमें लिमिट ऑप्शन पर क्लिक करके आप पहले की अपनी सभी फेसबुक पोस्ट पर लिमिट लगा सकते हैं। पहले जो कुछ भी आप फेसबुक पर शेयर कर चुके हैं उसकी ऑडियंस को चेंज कर सकते हैं। पहले की अपनी सभी पब्लिक पोस्ट या फिर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स वाली सभी पोस्ट को सिर्फ अपने फेसबुक फ्रेंड्स को ही शो करवा सकते हैं। यहाँ पर लिमिट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा, जिसके बाद आपकी सभी पब्लिक या फिर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स वाली पोस्ट जो अब तक आप फेसबुक पर शेयर कर चुके हैं उन्हें सिर्फ आपके फेसबुक फ्रेंड्स ही देख पाएंगे। तो इस तरह से गाइज यहाँ से आप अपनी पोस्ट और स्टोरी सेटिंग को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आप इन सेटिंग्स को पहले ही कस्टमाइज़ कर चुके हैं तो यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद ब्लॉकिंग सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर add to block list option पर क्लिक करके आप फेसबुक पर किसी को भी ब्लॉक कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको उस यूज़र को सर्च करना है जिसे आप ब्लॉक करना चाहते हैं। सर्च करने के बाद यूज़र के सामने ब्लॉक ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसे ब्लॉक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सी और ब्लॉक लिस्ट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी ब्लॉक लिस्ट देख सकते हैं। जितने भी यूज़र्स को आपने फेसबुक पर ब्लॉक किया होगा उनकी पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। इनमें से आप किसी को भी अनब्लॉक ऑप्शन पर क्लिक करके वापस अनब्लॉक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अपनी ब्लॉक लिस्ट रिव्यू करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका फर्स्ट privacy checkup कंप्लीट हो जाएगा और इस तरह से यू आर ऑल सेट का मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर फाइनली आपको रिव्यू अनदर टॉपिक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट चेकअप रन करने के लिए यहाँ पर आपको how to keep your account secure option पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा यहाँ पर आपको अपने फेसबुक अकाउंट की सिक्योरिटी स्टेटस का पता चल जाएगा। अगर आपने अपने अकाउंट में स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट किया होगा तो इस तरह से यहाँ पर आपको योर पासवर्ड इज़ ओके लिखा हुआ दिखाई देगा। अगर आपने लॉगिन अलर्ट को ऑन किया होगा तो इस तरह से यहाँ पर आपको लॉगिन अलर्ट्स आर ऑन लिखा हुआ दिखाई देगा। और अगर आपने अपने फेसबुक अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल नहीं किया होगा तो इस तरह से यहाँ पर turn on two factor authentication का मैसेज दिखाई देगा। इसे भी आपको इनेबल ज़रूर करना है, तभी आपका अकाउंट पूरी तरह से सिक्योर बनेगा। तो दोस्तों, इन सेटिंग्स को चेक करने के लिए यहाँ पर आपको रिव्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस में आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपका पासवर्ड प्राइवेट है, यानी कि अगर आपने किसी अदर डिवाइस में भी अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन किया है या फिर आपको लगता है कि आपका पासवर्ड क्रैक किया गया है तो यहाँ पर चेंज पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके अभी आप अपने अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर करंट पासवर्ड की फील्ड में अपना करंट पासवर्ड एंटर करके और फिर न्यू पासवर्ड और रीटाइप न्यू पासवर्ड की फील्ड में अपना न्यू पासवर्ड एंटर करके आप फेसबुक में अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका पासवर्ड पूरी तरह से सेफ है, हाल ही में आपने अपना नया पासवर्ड सेट किया है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट किया है, तो यहाँ पर स्किप ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस सेक्शन को कैंसिल कर दीजिए।
इसके बाद कंट्रोल योर अलर्ट्स का सेक्शन आपके सामने आएगा। तो गाइज़ यहाँ पर फेसबुक और ईमेल एड्रेस के इन दोनों ही ऑप्शंस को आपको इस तरह से इनेबल करके रखना है। अगर ये दोनों ऑप्शंस ऑन है तो आपको फेसबुक नोटिफिकेशन और ईमेल पर फेसबुक का लॉगिन अलर्ट मिलता रहेगा। अगर मान लीजिए कोई अननोन पर्सन आपके फेसबुक अकाउंट में लॉगिन करने की कोशिश करता है तो उसका अलर्ट तुरंत आपको फेसबुक नोटिफिकेशन और आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर मिल जाएगा। फिर आप ज़रूरी स्टेप्स उठा सकते हैं अपने अकाउंट को सिक्योर करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर अगर ये दोनों ही ऑप्शन डिसेबल है तो इन्हें आपको इनेबल कर लेना है। अगर ऑलरेडी इनेबल है तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में अपने फेसबुक अकाउंट में एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर ऐड करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस अपने अकाउंट की सिक्योरिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद अपने Fb अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे फेसबुक में एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर ऐड करने के लिए। इनमें ऑथेंटिकेशन ऐप ऑप्शन को सिलेक्ट करके और फिर कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने Fb अकाउंट में ऑथेंटिकेटर ऐप सेटअप कर सकते हैं। इसके लिए पहले आपको प्ले स्टोर से गूगल ऑथेंटिकेटर या फिर डुओ मोबाइल या फिर कोई अदर ऑथेंटिकेटर ऐप डाउनलोड करनी है और फिर अपने फेसबुक अकाउंट से लिंक करना है। जिसके बाद जब भी आप किसी दूसरे डिवाइस में अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड ऑथेंटिकेटर ऐप में जनरेटेड कोड को आपको एंटर करना होगा, तभी दूसरे डिवाइस में आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन होगा। इसकी जगह पर आप टेक्स्ट मैसेज एसएमएस ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं और अपने फ़ोन नंबर पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इनेबल कर सकते हैं। इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद जब भी आप किसी अदर डिवाइस में अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपके फ़ोन नंबर पर एक टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कोड आएगा, जिसे आप एंटर करेंगे तभी आपका अकाउंट लॉगिन होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप सिक्योरिटी की ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने अकाउंट की सिक्योरिटी को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, लेकिन इसमें आपको एक फिजिकल सिक्योरिटी की परचेज करनी होगी और फिर सिक्योरिटी की सेटअप करना होगा, जिसके बाद किसी भी डिवाइस में आप अपना फेसबुक अकाउंट लॉगिन करेंगे तो यूएसबी के थ्रू सिक्योरिटी की आपको इंसर्ट करनी होगी, तभी आपका अकाउंट लॉगिन होगा। फेसबुक पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल करने के बारे में मैं पहले ही डिटेल्ड वीडियो शेयर कर चुका हूँ, जिनका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। अगर आप ऑलरेडी अपने Fb अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल कर चुके हैं तो यहाँ पर डायरेक्ट आप स्किप ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद फेसबुक में सेकंड privacy checkup भी कंप्लीट हो जाएगा और इस तरह से यू आर ऑल सेट का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। फाइनली यहाँ पर आपको बॉटम साइड में रिव्यू अनदर टॉपिक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट चेकअप रन करने के लिए यहाँ पर आपको how people can find you on Facebook option पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में friend request, phone number and email address और सर्च इंजन को रिव्यू करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में फ्रेंड रिक्वेस्ट का सेक्शन आएगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप ये सेट कर सकते हैं कि आपको फेसबुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट कौन भेज सकता है। यहाँ पर who can send you friend request option के सामने ड्रॉप डाउन पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें by default everyone option selected रहता है, जिससे कि फेसबुक पर पब्लिकली कोई भी आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके फेसबुक फ्रेंड्स के जो फ्रेंड्स हैं सिर्फ वही आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज पाए तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने phone number and email address section open हो जाएगा। यहाँ पर फेसबुक आपसे पूछ रहा है कि आपके फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस के बेस पर वो किसे आपका फेसबुक प्रोफाइल सजेस्ट करेगा। यहाँ पर people with your phone number option के सामने एडिट ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन नंबर के लिए इस सेटिंग को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर by default possible connections option selected रहता है, जिससे कि वो सभी फेसबुक यूज़र्स जो आपके फेसबुक पर फ्रेंड नहीं है और उनके फ़ोन की कॉन्टैक्ट लिस्ट में आपका फ़ोन नंबर सेव है, उन्हें फेसबुक आपके प्रोफाइल की सजेशन देता है, जिससे कि वो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। लेकिन इसके लिए उनकी कॉन्टैक्ट लिस्ट उनके फेसबुक अकाउंट में अपलोड होनी चाहिए, तभी फेसबुक आपका प्रोफाइल उन्हें सजेस्ट करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके प्रोफाइल की सजेशन सिर्फ उन लोगों को मिलनी चाहिए जो फेसबुक पर आपके फ्रेंड्स के फ्रेंड्स हैं, तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। और अगर आप अपने प्रोफाइल की सजेशन सिर्फ अपने उन फेसबुक फ्रेंड्स को दिखाना चाहते हैं जिनके पास आपका फ़ोन नंबर सेव है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि जिन फेसबुक यूज़र्स के पास आपका फ़ोन नंबर सेव है उन्हें आपके प्रोफाइल की सजेशन ना मिल पाए, तो यहाँ पर नो वन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद वो सभी फेसबुक यूज़र्स जिनके पास आपका फ़ोन नंबर सेव है उन्हें आपके प्रोफाइल की सजेशन नहीं मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर people with your email address option के सामने एडिट ऑप्शन पर क्लिक करके ठीक फ़ोन नंबर की तरह ही अपनी ईमेल आईडी के लिए भी आप अपनी प्रोफाइल सजेशन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर भी by default possible connection option selected रहता है, जिससे कि वो सभी यूज़र्स जिनके पास आपकी ईमेल आईडी सेव है लेकिन फेसबुक पर फ्रेंड नहीं है, उन्हें आपकी प्रोफाइल की सजेशन मिलती है। फ़ोन नंबर की तरह ही आप इस सेटिंग को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी को भी अपनी प्रोफाइल सजेशन नहीं दिखाना चाहते तो यहाँ पर नो वन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके सामने सर्च इंजन सेक्शन आ जाएगा। यहाँ पर do you want to search engine outside Facebook to link to your profile option आपको बाय डिफॉल्ट इनेबल दिखाई देगा। ये ऑप्शन अगर इनेबल है तो अलग अलग सर्च इंजन जैसे कि Google search, Yahoo search, Bing या फिर किसी अदर सर्च इंजन में आपका फेसबुक प्रोफाइल ईजिली लिंक हो जाता है। मान लीजिए कोई पर्सन गूगल सर्च में आपके फेसबुक प्रोफाइल को सर्च करता है तो सर्च रिजल्ट में आपके फेसबुक प्रोफाइल का लिंक आ जाएगा, जिस पर क्लिक करके वो पर्सन डायरेक्ट आपके फेसबुक प्रोफाइल में पहुंच जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका फेसबुक प्रोफाइल किसी भी सर्च इंजन में लिंक ना हो तो यहाँ पर इस ऑप्शन को डिसेबल कर दीजिए।
सर्च इंजन सेटिंग को कस्टमाइज़ करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये privacy checkup भी कंप्लीट हो जाएगा। फाइनली यहाँ पर आपको रिव्यू अनदर टॉपिक ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट privacy checkup को रन करना है। अब आपको your data settings on Facebook option पर क्लिक करना है और फिर इस चेकअप में आपको दो सेटिंग्स को रिव्यू करना है। यहाँ पर ऐप्स एंड वेबसाइट्स और लोकेशन सेटिंग को आपको रिव्यू करना है। इसके लिए बॉटम साइड में आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद ऐप्स एंड वेबसाइट सेटिंग आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर आपको वो सभी एप्लीकेशंस और वेबसाइट शो होंगी जिनमें आपने अपने फेसबुक अकाउंट के थ्रू लॉगिन किया होगा और फेसबुक की परमिशंस को इनेबल किया होगा। यहाँ से आप लॉगिन विद फेसबुक वाली सभी ऐप्स और वेबसाइट्स को रिमूव कर सकते हैं। अगर फेसबुक के थ्रू आपने किसी भी ऐप और वेबसाइट में लॉगिन नहीं किया है तो इस तरह से यहाँ पर आपको ब्लैंक पेज ही दिखाई देगा। इस सेटिंग को रिव्यू करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद लोकेशन सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप फेसबुक के लिए अपने फ़ोन की लोकेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर इसके लिए go to device settings option पर आपको क्लिक करना है। जिसके बाद आप फेसबुक एप्लीकेशन के ऐप इन्फो पेज में पहुंच जाएंगे। तो गाइस यहाँ से आप फेसबुक के लिए अपनी फ़ोन की लोकेशन को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। यहाँ पर परमिशन ऑप्शन पर क्लिक करके और फिर लोकेशन ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी लोकेशन का एक्सेस अलाउ और डिसअलाउ कर सकते हैं। वैसे by default allow only while using the app option selected रहता है, जिससे कि फेसबुक यूज़ करते टाइम ही फेसबुक आपकी लोकेशन का यूज़ करता है, इसलिए सेटिंग को चेंज करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये privacy checkup भी फिनिश हो जाएगा। फाइनली यहाँ पर भी रिव्यू अनदर टॉपिक ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको last privacy checkup your ad preferences on Facebook पर क्लिक करना है। इसके बाद ये तीन टॉपिक्स आपके सामने आएंगे। इन्हें रिव्यू करने के लिए कंटिन्यू ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद about ads on Facebook section open हो जाएगा। यहाँ पर आप एड्स के बारे में पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं कि फेसबुक पर एड्स कैसे काम करता है। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी कुछ प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन जैसे कि relationship status, employer, job title और एजुकेशन बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहते हैं और इसी के बेस पर आपको फेसबुक पर एड्स दिखाई जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी इन इन्फॉर्मेशन के बेस पर फेसबुक कोई भी एड्स आपको ना दिखाए तो यहाँ पर इन सभी ऑप्शंस को डिसेबल कर दीजिए, अदरवाइज इन सभी ऑप्शंस को आप इनेबल रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने सोशल इंटरेक्शन सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने इंटरेक्शंस का प्रीव्यू दिखाई देगा। फॉर एग्जांपल आपने किसी ऐसे पेज को लाइक किया जिसको एड्स के थ्रू प्रमोट किया गया है, एड्स ऑन है, ऐसे पेज को अगर आप लाइक करते हैं तो जब भी ये ऐड आपके फ्रेंड्स को शो होगी इस तरह से आपका लाइक प्रोफाइल नेम के साथ आपके फ्रेंड्स को शो होगा। इस तरह के तमाम इंटरेक्शंस जैसे कि लाइक्स, फॉलो और कमेंट्स आदि इंटरेक्शंस आपके फ्रेंड्स को दिखाई देंगे, क्योंकि यहाँ पर who can see your social interactions alongside ads option में योर फ्रेंड्स ऑप्शन सेलेक्टेड रहता है। अगर आप अपने सोशल इंटरेक्शंस को अपने फ्रेंड्स को शो नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर ओनली मी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए।
इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये लास्ट वाला privacy checkup भी फिनिश हो जाएगा। इस तरह से गाइस अपने फेसबुक अकाउंट में आप privacy checkup फीचर का यूज़ कर सकते हैं और privacy checkup run करके फेसबुक की प्राइवेसी और सिक्योरिटी सेटिंग्स को रिव्यू कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग फेसबुक की ज़रूरी प्राइवेसी और सिक्योरिटी सेटिंग्स को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर आकर आप कभी भी अपने फेसबुक अकाउंट में privacy checkup run कर सकते हैं और अगर आप privacy checkup का रिमाइंडर सेट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री हॉरिजॉन्टल डॉट्स पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, इनमें आपको सेट अप रिमाइंडर्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद Facebook privacy checkup पर रिमाइंडर सेट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर एवरी वीक ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप हर हफ्ते privacy checkup run करने का रिमाइंडर पा सकते हैं। इसके अलावा एवरी मंथ, एवरी सिक्स मंथ्स या फिर एवरी ईयर आप सेलेक्ट कर सकते हैं privacy checkup का रिमाइंडर पाने के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आप शेयर अबाउट इट ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फ्रेंड्स के साथ privacy checkup setting को शेयर कर सकते हैं और उन्हें Facebook privacy checkup run करने के बारे में बता सकते हैं। यहाँ पर share on your timeline option पर क्लिक करके आप अपने टाइमलाइन पर इसे शेयर कर सकते हैं। सेंड इन मैसेंजर ऑप्शन पर क्लिक करके मैसेंजर पर किसी भी फ्रेंड को सजेस्ट कर सकते हैं privacy checkup run करने के लिए। इसके अलावा मोर ऑप्शंस पर क्लिक करके आप अदर सोशल साइट जैसे कि व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम आदि पर इसे शेयर कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों फेसबुक की privacy checkup setting यहाँ पर फिनिश होती है। I hope आपको ये जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।